हेलो दोस्तों, अभी के समय में हर कोई छोटा और बड़ा काम करने के लिए कंप्यूटर का इस्तेमाल किया जाने लगा है। गवर्नमेंट और प्राइवेट कंपनीज के अंदर सब कुछ काम कंप्यूटराइज हो गया है। जैसे रेलवे का टिकट निकालने के लिए कंप्यूटर का यूज किया जाता है, आधार कार्ड सेंटर में अपनी इंफॉर्मेशन दर्ज करने के लिए और उसको बदलने के लिए कंप्यूटर का इस्तेमाल किया जाता है। पुलिस स्टेशन में सारा प्रकार का कच्चा चिट्ठा सेव करने के लिए कंप्यूटर का इस्तेमाल किया जाता है। प्राइवेट कंपनीज के अंदर अपना सारा कैलकुलेशन सेव करने के लिए कंप्यूटर का यूज किया जाता है। एरोप्लेन की टिकट्स निकालने के लिए कंप्यूटर का यूज किया जाता है। दोस्तों, आजकल हर एक छोटा और बड़ा काम करने के लिए कंप्यूटर का ही इस्तेमाल किया जा रहा है। तो दोस्तों, ऐसे में गवर्नमेंट कंपनीज और प्राइवेट कंपनीज को बहुत बड़ी तादाद में कंप्यूटर ऑपरेटर्स की जरूरत पड़ जाती है। तो दोस्तों, बहुत सारे स्टूडेंट्स अपनी टेंथ और ट्वेल्थ पास करने के बाद ITI Copa का कोर्स करने के बारे में सोचते हैं, क्योंकि दोस्तों ITI Copa का पूरा कोर्स कर लेने के बाद आप computer operator, data entry operator, computer trainer etcetera जैसे job बड़ी आसानी से कर सकोगे। तो दोस्तों, आज के स्पेशल वीडियो के अंदर मैं आप सभी को फुल डिटेल में बताने वाला हूं कि ITI Copa का कोर्स क्या होता है, इसके अंदर हमें क्या-क्या सिखाया जाता है, ITI Copa करने के बाद आगे और क्या कर सकते हैं, ITI Copa का कोर्स करने के लिए क्या एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया होता है, ITI Copa का कोर्स करने के लिए कितना समय लगेगा, इसके लिए कितने रुपीस की फीस देनी पड़ेगी, ITI Copa का कोर्स कंप्लीट कर लेने के बाद आप कौन कौन सी गवर्नमेंट एंड प्राइवेट कंपनीज के अंदर job हासिल कर पाओगे और वहां पर आपको पर मंथ कितने रुपीस की सैलरी मिलेगी। और दोस्तों, एंड में मैं आपको ये भी बताऊंगा कि ITI Copa का कोर्स कंप्लीट कर लेने के बाद आप कौन कौन से बिजनेस स्टार्ट करके लाखों रुपए की कमाई हर महीना कर सकते हो। तो चलो इस वीडियो की शुरुआत करते हैं और ITI Copa के बारे में फुल डिटेल्स में जान लेते हैं। तो दोस्तों, सबसे पहले हम लोग ये जान लेते हैं कि ITI Copa क्या होता है और इसके अंदर हमें क्या-क्या सिखाया जाता है। दोस्तों, कोपा ITI course की सबसे महत्वपूर्ण और फेमस ब्रांचों में से एक है। कोपा का full form computer operator and programming assistant होता है। ये कंप्यूटर से रिलेटेड वन ईयर का ITI का ट्रेड होता है, जिसके दौरान स्टूडेंट्स को बेसिक कंप्यूटर और इंटरनेट प्रोग्रामिंग लैंग्वेजेस के बारे में सिखाया जाता है। ये कंप्यूटर रिलेटेड ब्रांच है, इसके लिए बहुत सारे स्टूडेंट्स ITI Copa का कोर्स करना चाहते हैं। इस ट्रेड को कुछ इस तरीके से डिजाइन किया गया है कि ओनली टेंथ पास होने वाला स्टूडेंट भी इस कोर्स को बड़ी आसानी से करके अपनी लाइफ सेट कर सकता है। ITI Copa के एक साल के कोर्स के अंदर स्टूडेंट्स को कंप्यूटर कैसे चलाते हैं, इंटरनेट कैसे काम करता है, इंटरनेट का यूज करके काम कैसे करना होता है, मतलब डेटा एंट्री कैसे करनी होती है, कंप्यूटर ऑपरेटर का काम क्या होता है, इसके बारे में सिखाया जाता है। इस कोर्स को करने के बाद स्टूडेंट को बड़ी आसानी से गवर्नमेंट और प्राइवेट कंपनीज के अंदर job मिल जाता है।
ITI Copa एक ऐसा कोर्स है जिसमें कंप्यूटर ऑपरेटर से रिलेटेड सारी जानकारी दी जाती है। इस कोर्स में आपको थ्योरी के साथ साथ सबसे ज्यादा प्रैक्टिकल्स करवाए जाते हैं। अगर मैं आपको डिटेल में बताऊं तो दोस्तों, introduction to computer and Windows operating system, introduction to VBA, feature and application, computer hardware basics and software installation, JavaScript, introduction to command prompt and operating system, web designing concept, word processing, e commerce, spreadsheet application, internet concept, image editing and creating PPT, how to use Microsoft Office, cyber security से related knowledge, database management system से related knowledge, smart accounting, networking concept etcetera से रिलेटेड बहुत सारी डिटेल में जानकारी ITI Copa के कोर्स के अंदर सिखाई जाती है। अभी दोस्तों हम लोग ये जान लेते हैं कि ITI Copa का कोर्स कर लेने के बाद फ्यूचर में हम लोग आगे कौन कौन से कोर्स सीख सकते हैं। दोस्तों ITI Copa का एक साल का कोर्स कर लेने के बाद आपको Excel sheet, Microsoft Office, computer hardware and software से रिलेटेड काफी सारी नॉलेज मिल जाती है, लेकिन आपको यहाँ पर बेसिक नॉलेज मिलती है। इससे आप कोई बड़ी job तो हासिल नहीं कर सकते, जिसके लिए बहुत सारे स्टूडेंट्स आगे अपनी स्टडी कंटिन्यू रखते हैं, जिसमें आगे जाके वो ITI का मोबाइल रिपेयरिंग का कोर्स कर सकते हैं, ITI का कंप्यूटर हार्डवेयर एंड नेटवर्किंग का कोर्स कर सकते हैं, ITI का टैली का कोर्स कर सकते हैं, डिजिटल मार्केटिंग का कोर्स कर सकते हो, थ्री डी एनिमेशन का कोर्स कर सकते हो, ग्राफिक डिजाइन का कोर्स कर सकते हो, डेटाबेस मैनेजमेंट सिस्टम का कोर्स कर सकते हो, साइबर सिक्योरिटी का कोर्स कर सकते हो, बीसीए का कोर्स कर सकते हो, एटसेट्रा जैसे कोर्सेस ITI Copa का कोर्स कर लेने के बाद आपके सामने निकल के आ जाते हैं और बहुत सारे स्टूडेंट्स इनको भी कंप्लीट कर लेते हैं। अभी दोस्तों हम लोग ITI Copa के कोर्स के लिए क्या एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है इसके बारे में जान लेते हैं। दोस्तों ITI का कोपा का कोर्स करने के लिए आपको मिनिमम टेंथ पास आउट होना कंपलसरी है, लेकिन दोस्तों मैं आपको रिकमेंड करूंगा कि आप ट्वेल्थ के बाद ही ITI Copa का कोर्स करना, क्योंकि दोस्तों कंपटीशन इतना ज्यादा बढ़ गया है कि कंप्यूटर ऑपरेटर के पोस्ट पर भी बहुत सारे ग्रेजुएट या फिर ट्वेल्थ पास होने वाले स्टूडेंट्स अप्लाई करते हैं। और दोस्तों गवर्नमेंट सेक्टर्स जैसे कि railway, police station, RTO offices, income tax offices, Aadhaar card centres और इत्यादि जगह पर गवर्नमेंट ओनली हायर एजुकेशन लेने वाले स्टूडेंट्स को ही job देना चाहती है, जिसकी वजह से स्टूडेंट्स बारहवीं पास करने के बाद ITI Copa का कोर्स करना ज्यादा प्रेफर करते हैं। दोस्तों हर स्ट्रीम वाला स्टूडेंट इस कोर्स को कर सकता है। ITI Copa का कोर्स करने के लिए आपकी एज 14 ईयर से ज्यादा और 40 इयर्स के कम होनी चाहिए। दोस्तों बहुत सारे कॉलेजेस के अंदर एडमिशन विदाउट एंट्रेंस एग्जाम ही हो जाता है, आपके टेंथ एंड ट्वेल्थ के परसेंटेज देखकर एडमिशन हो जाता है।
दोस्तों ITI Copa का कोर्स हर प्रकार के ITI गवर्नमेंट इंस्टीट्यूट्स के अंदर और ITI प्राइवेट इंस्टीट्यूट्स के अंदर मौजूद होता है। अगर दोस्तों आप पढ़ाई लिखाई में अच्छे हो, आपके परसेंटेज अच्छे आते हैं, तो दोस्तों आप गवर्नमेंट ITI कॉलेज के अंदर एडमिशन लेके अपना कोपा का कोर्स कंप्लीट कर सकते हो। या फिर अगर आप पढ़ाई लिखाई में अच्छे नहीं हो तो दोस्तों आप प्राइवेट ITI इंस्टीट्यूट्स के अंदर एडमिशन लेके अपना कोर्स कर सकते हो। अगर दोस्तों इस कोर्स की फीस की बात करें तो दोस्तों गवर्नमेंट कॉलेजेस में ITI Copa का कोर्स करने के लिए दो हजार रुपए से लेके दस हजार रुपीज तक की फीस लेते हैं और वही प्राइवेट कॉलेजेस के अंदर तीस हजार रुपीज से लेके पचास हजार रुपीज तक की फीस लेते हैं। अभी दोस्तों हम लोग ये जान लेते हैं कि ITI Copa का कोर्स कंप्लीट कर लेने के बाद आप कौन कौन सी कंपनीज में और कहां कहां पर job हासिल कर सकते हो। अगर दोस्तों हम लोग गवर्नमेंट सेक्टर्स की बात करें तो गवर्नमेंट में आप रेलवे के अंदर कंप्यूटर ऑपरेटर के पोस्ट पर job हासिल कर सकते हो, कोर्ट के अंदर कंप्यूटर ऑपरेटर के पोस्ट पर job हासिल कर सकते हो, बैंक में डेटा एंट्री ऑपरेटर के पोस्ट पर job हासिल कर सकते हो। इसके साथ साथ पुलिस विभाग, income tax office, Aadhaar card centres, RTO offices, post office, GST offices, BMC office, registry office, government hospitals, government schools and colleges etcetera जैसे बहुत सारे गवर्नमेंट ऑफिसेज के अंदर आपको बड़ी आसानी से job मिल जाती है। और दोस्तों प्राइवेट कंपनीज के अंदर आप computer operator, internet operator, inbound call operator, data entry operator, customer service operator, trainee service desktop operator, assistant programmer, DPT operator etcetera जैसे पोस्ट पर job हासिल कर सकते हो। अगर दोस्तों हम लोग इन पोस्ट पर मिलने वाली सैलरी की बात करें तो दोस्तों as a data entry operator या फिर computer operator as a fresher आपको बारह हजार रुपीस की सैलरी पर मंथ दी जाती है। जैसे आपके पास टू इयर्स का एक्सपीरियंस आ जाता है तो दोस्तों आपको इन पोस्ट पर पंद्रह हजार रुपए से लेके बीस हजार रुपीस की सैलरी पर मंथ दी जाती है। और दोस्तों जैसे ही आपके पास फोर टू फाइव साल का एक्सपीरियंस आ जाता है तो दोस्तों आपको पच्चीस हजार रुपीस तक की सैलरी पर मंथ दी जाती है। दोस्तों डेटा एंट्री ऑपरेटर को ज्यादा सैलरी नहीं मिलती, लेकिन यहाँ पर आप गवर्नमेंट सेक्टर्स के अंदर बड़ी आसानी से करियर बना सकते हो। अगर दोस्तों हम लोग बिजनेसेस की बात करें तो दोस्तों ITI Copa का कोर्स कंप्लीट कर लेने के बाद आप अपना खुद का साइबर कैफे ओपन कर सकते हो, खुद का स्टैम्प ड्यूटी रजिस्ट्रेशन का ऑफिस ओपन कर सकते हो, एप्लीकेशन डेवलपमेंट की सर्विसेज ओपन कर सकते हो, वेब डिजाइनिंग की सर्विसेज ओपन कर सकते हो, आप e commerce and digital marketing की सर्विसेज स्टार्ट कर सकते हो, आप मोबाइल रिपेयरिंग का बिजनेस ओपन कर सकते हो, कंप्यूटर हार्डवेयर और रिपेयरिंग का शॉप ओपन कर सकते हो एटसेट्रा जैसे बिजनेसेस ओपन करके आप अच्छी खासी कमाई हर महीना कर सकते हो। तो उम्मीद करता हूँ आज का वीडियो आपके काम आ गया होगा। इस वीडियो को शेयर करके लोगों की मदद करो। आपका प्यार देने के लिए और ऐसे वीडियो हर रोज देखने के लिए सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को। धन्यवाद।